दोस्तों आ गये हैं हम लोग किसी का भाई किसी की जान का सल्मान खान का पहली बार ऐसा हो रहा है कि थेटर रिद्दम खाली पड़ा है देखिए लगी नहीं रहा है कि सल्मान खान की मोवी रिलीज हुई है आज ये फिल्म इंडस्ट्री बहुत ही बुरे दोर से गुजर रही है और इसका सबसे बड़ा एक्जामपल तो आज साबित हुआ है वैसे एज से एक दिन पहले रिलीज हुई ये लोग कह रहे हैं लेकिन एज से एक दिन पहले तो भारत भी रिलीज हुई थी बहुत सारी फिल्म में थी रेस थ्री भी एक इद से एक दिन पहले ही रिलीज हुई थी लेकिन ऐसा बुरा हल शायद किसी का नहीं था तो दोस्तो देखा पब्लिक तो ज़्यादा थी नहीं वाकी मूवी का अगर मैं ओवरॉल कहूं टो ठीक है मतलब कोई बुरी मूवी नहीं एक बार देखने के लिए वीरम की पूरी की पूरी कॉपी है और जादा मतल खीज दिया है क्लाइमक्स बी काफी खीचा गया है वैसे तो पूरी फल्म परतव नहीं था लेकि वैसे तो पूरी फिल्म में कुछ खास उनका तो अच्छी लगी मालत ताइम पास लगी वा चीनी कह सकता मैं हम यूज़ को ठीक लगी कुछ भी ऐसा नहीं है कि मतलब फैमिली के साथ ना देख सके सलमान खान की मूवी वैसे वी ऐसा कुछ होता नहीं है पुल मिलाकर ठीक है बस एक बार देखने लायक है देख सकते हैं इ एक्शन से मड़ी आते हैं राश्ट में क्लाइमेक्स सीन में जो दिखाया था वह बढ़िया था मुझे मज़ा गया है इसा लग नहीं तो उमीद नहीं थी लेकिन अच्छी थी पहले कि पहले देखा हूं में लेकिन उसे में बहुत चोटा था बहुत चोटा था भूल गया हूं लावी दुपाय देख लूँगा घर बहुत तो बढ़ी है फुरा बहुत बढ़ी यह पिक्चर तो प्रसाउंड के लिए वास सही थी प्रसाउंड इसमें जो आ रहे थे एफेक्ट बैग्राउंड मु बढ़ी हर 10-15 मिनट में गाने आ रहे थे कभी वह जैसे अभी वह नहीं हो लगया गया उसका प्रेट वाला आ गया उसके लाश्ट में का रहे है बढ़ी तो दोस्तों अम्यूश को भी ठीक लेगी मुवी वह यह ठीक है है बंदा वह एक बार देखने के लिए है कोई ऐसा बुरों भी नहीं है तो बस एक बार अगर आप सल्मान खान के फैनर तो देख सकते हैं बाकि बहुत ज्यादा उम्मीदे लगा के जाएंगे तो निराशा याद लगेगे